Hey guys, welcome to Qtricks 2.0। स्वागत है आप सभी का आज के इस क्लास में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास आज के पहले क्वेश्चन के साथ। तो जो आज का पहला क्वेश्चन है वो है व्यंजक माइनस एक की पावर एक एक सौ चौंतीस बट्टा पाँच की पावर माइनस वन प्लस चार की पावर माइनस वन। ठीक है, तो ये बड़ा आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा कंफ्यूजन आप लोगों को हो सकता है, कैसे करना है ध्यान से देखिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि वन एक एक वन एक ऐसा नंबर है जिसको जिसके ऊपर कुछ भी हो कुछ भी हो उसकी वैल्यू हमेशा वन ही आएगी। ठीक है, लेकिन अगर माइनस वन हो तो क्या होगा? अगर माइनस वन है और माइनस वन के पाव, ऊपर पावर जो है अगर वो एक सम संख्या है यानी एक इवन नंबर है तो हमेशा आंसर प्लस वन आता है। जैसे कि मान लो माइनस वन के पावर ऊपर मैं अगर दो लगा दूं तो दो एक सम संख्या है, इवन नंबर है, तो इसका मतलब क्या होता है minus one into minus one, minus से माइनस कैंसिल यानी वन आ जाता है। उसी तरह अगर माइनस वन के ऊपर कोई ऑड नंबर है, है ना, कोई ऑड नंबर है तो उस केस में क्या होता है, जैसे थ्री है तो minus one into minus one into minus one, minus one से माइनस कैंसिल और एक ही माइनस बचेगा नहीं माइनस वन। तो हमेशा हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि अगर माइनस वन के ऊपर जो पावर है अगर वो इवन नंबर है, सम संख्या है, तो हमेशा आंसर प्लस वन आएगा। और अगर माइनस वन के माइनस वन के ऊपर कोई ऑड नंबर है, कोई विषम संख्या है, तो आंसर हमेशा माइनस वन आएगा। ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई सबको, तो मैं इसको इरेज कर देता हूं। अब हमारा जो क्वेश्चन है उसको हम लोग सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा माइनस वन की पावर वन थर्टी फोर है, तो वन थर्टी फोर एक कैसा नंबर है, वन थर्टी फोर एक सम संख्या है, एक इवन नंबर है, तो इसका मतलब इवन नंबर के केस में जो इस पूरे की वैल्यू होगी वो केवल और केवल वन हो जाएगी। ठीक है, अपॉन कर देंगे। अब यह है फाइव की पावर माइनस वन, तो अगर किसी की पावर माइनस में है तो उसका क्या मतलब होता है, समझिएगा ध्यान से। अगर फाइव की पावर माइनस वन है तो इसका क्या मतलब है, तो इसको समझने के लिए पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि फाइव की पावर वन का क्या मतलब है। फाइव की पावर वन का मतलब होता है फाइव, और उसी तरह फाइव की पावर माइनस वन का मतलब होता है वन बाई फाइव। यानी अगर एक फ्रैक्शन नंबर हमें दे रखा है एक बट्टा पाँच, वन बाई फाइव, तो अगर इस फाइव को मुझे ऊपर लेके जाना है, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, फाइव की पावर माइनस वन कर देता हूँ। समझ में आया? उसी तरह अगर मान लो जो फाइव के ऊपर लिखा हुआ है माइनस टू, तो उसका आप लिखोगे वन बाई फाइव का स्क्वायर। अगर लिखा हुआ है फाइव के ऊपर माइनस थ्री, तो इसका मतलब होता है वन अपॉन फाइव का क्यूब। ठीक हो गया, समझ में आ गया इतना भी। चलो तो मैं इसको भी इरेज कर देता हूँ क्योंकि ये मैंने समझाने के लिए लिखा था। तो नीचे यहाँ पे है फाइव की पावर माइनस वन, तो फाइव की पावर माइनस वन का क्या मतलब हो जाएगा one upon five plus four to the power minus one का क्या मतलब हो जाएगा वन अपॉन फोर। ठीक है, अब यहाँ पे हम इसको अलग से सॉल्व करेंगे तो वन अपॉन, अब इन दोनों को अलग से सॉल्व करेंगे तो फाइव और फोर का जो एलसीएम होता है वो होता है ट्वेंटी, बीस हो गया, तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है, यानी फोर वन ज़ा फोर, ये फ्रैक्शन का एडिशन तो सबको आता होगा। फिर फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फाइव वन ज़ा फाइव, तो ये हो जाएगा आपका one upon nine upon twenty. ठीक हो गया। अब इसको सॉल्व करने में ना बड़े लोगों को बड़ी दिक्कत होती है लोगों की, सर कैसे करेंगे, बड़ा आसान है। देखो वन, ये जो बड़ा वाला अपॉन है ना, इसको अपॉन हटा के डिवाइड लिख दो।
ठीक है, डिवाइड बाई नाइन अपॉन ट्वेंटी, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करो, इस डिवाइड के सिंबल को चेंज करके इनटू कर दो, और इनटू करते ही आगे वाला रिवर्स हो जाएगा, ट्वेंटी अपॉन नाइन हो जाएगा, यानी one into twenty upon nine हमारा आंसर हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन नाइन, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है इतना? देखो आसान क्वेश्चन था, तो ये छोटी छोटी चीजें आपको ध्यान रखनी है। ठीक हो गया, चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो अगला क्वेश्चन हमारा है वो क्या कह रहा है हमसे, प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का योग क्या है। प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का योग यानी सम ऑफ फोर। अभाज्य मतलब क्या होता है, प्राइम नंबर्स, है ना, प्राइम नंबर जो होता है। तो पहली प्राइम नंबर क्या है, टू पहला प्राइम नंबर हो गया अभाज्य संख्या, फिर थ्री दूसरी प्राइम नंबर हो गया, फिर थर्ड प्राइम नंबर क्या है, फोर नहीं है फाइव हो गया, सिक्स नहीं है सेवन हो गया। इनको जोड़ दीजिए, ऐड कर दीजिए, सात और पाँच बारह, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह। इतने इजी क्वेश्चन पता नहीं देते क्यों है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन था, ठीक, होपफुली क्लियर आपको हो गया होगा। तो अभाज्य संख्या का मतलब क्या होता है, प्राइम नंबर्स होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, एक त्रिभुज की भुजाओं में तेरह अनुपात चौदह अनुपात पंद्रह का अनुपात है, इसका परिमाप 84 सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करिए। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, इंग्लिश वाले सुन लीजिए। The area of the ratio between the three sides of a triangle is thirteen ratio fourteen ratio fifteen, but if the परिमाप का मतलब पेरीमीटर इज 84, तो क्षेत्रफल आपको निकालना है। चलिए देखिए बहुत आसान सा क्वेश्चन है। सबसे पहले हम एक ट्रायंगल बनाते हैं, ये हमारा ट्रायंगल है। हम मान लेते हैं कि तेरह चौदह पंद्रह, तो इसका मतलब ये थर्टीन एक्स है, ये फोर्टीन एक्स है और ये फिफ्टीन एक्स है, ठीक है। परिमाप आपको 84 दे रखा है। परिमाप क्या होता है, परिमाप होता है यहाँ से इन सबका एडिशन, यानी thirteen x plus fourteen x plus fifteen x की वैल्यू कितनी हो गई, एटी फोर हो गई। इसको जोड़ देंगे, फाइव और फोर नाइन, नाइन और थ्री ट्वेल्व, कैरी वन, थ्री और वन फोर, फोर्टी टू एक्स की वैल्यू हो गई एटी फोर, यानी एक्स की वैल्यू हो गई एटी फोर अपॉन टू, यानी ये हो गया आपका सॉरी eighty four upon forty two, यानी हो गया टू। अब एक्स की वैल्यू टू है, अगर x की वैल्यू टू है तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, इसकी वैल्यू कितनी होगी, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, और इसकी वैल्यू कितनी होगी, फिफ्टीन टू ज़ा, ठीक है। तो हमारे पास साइड आ गई ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी एट और थर्टी, ठीक है। अब हमें त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है। एक ऐसा क्वेश्चन मैं पहले भी करा चुका हूं। यहाँ पे हम लोग जो यूज करते हैं वो यूज करते हैं हिरोन्स फॉर्मूला, है ना, क्लास नाइन्थ में ये आता है और पहले भी मैं आपको ये बता चुका हूँ। तो हिरोन्स फॉर्मूला क्या कहता है कि अगर एक ऐसा ट्रायंगल हमारे पास है जिसकी तीनों भुजाओं की जो वो है मेजरमेंट है, वो माप है, वो बिल्कुल अलग अलग है, ठीक है, अलग अलग है, तो उस केस में एरिया निकालने के लिए हमें हिरोन्स फॉर्मूला का यूज करना पड़ता है। तो ये जो मैंने लिखा हुआ है ना, इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ। तो एक साइड हमारी छब्बीस हो गई, एक अट्ठाईस हो गई और एक तीस हो गई। तीन साइड हमारे पास दे रखी है, तो इन चीज़ों की हमको जरूरत नहीं है क्योंकि हमें और जगह चाहिए, तो मैं इसको जो है फिलहाल इरेज कर दे रहा हूँ, ठीक है, इसको मैंने इरेज कर दिया। ये हो गया 26, 28, 30। त्रिभुज की तीन भुजाएं हमने निकाल ली पहले, 26, 28 और 30। अब हमें हीरोन्स फॉर्मूला लगाना है। तो हीरोन्स फॉर्मूला हमसे क्या कहता है, हीरोन्स फॉर्मूला कहता है कि एरिया बराबर अंडर रूट के अंदर पूरा S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, जहाँ पे ए बी सी जो तीनों भुजाएं हैं और जो एस है, एस का मान मैं यहाँ पे निकालूंगा। एस होता है A plus B plus C upon two, तो A plus B plus C यानी 26 प्लस 28 प्लस 30 बट्टा दो, तो एट और सिक्स फोर्टीन, ठीक है, कैरी वन हो गया, तीन दो पाँच छः सात और एक आठ, एट्टी फोर अपॉन टू, ये तो हमने पहले भी निकाला हुआ था। तो एट्टी फोर अपॉन टू हमारा फोर्टी टू आ गया, कितना आ गया फोर्टी टू, मेरे पीछे शायद हाइड हो गया है, कोई बात नहीं, फोर्टी टू मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। जो जो एस की वैल्यू हमारी आ गई वो फोर्टी टू आ गई, ठीक है, एस की वैल्यू फोर्टी टू आ गई, ठीक है। तो एस की वैल्यू फोर्टी टू आ गई, तो यहाँ पे रख देते हैं फॉर्मूले में, फॉर्मूले में रखेंगे तो अंडर रूट के अंदर पूरा पूरा एस यानी फोर्टी टू, फिर एस माइनस ए यानी फोर्टी टू माइनस ट्वेंटी सिक्स, फिर एस माइनस बी यानी फोर्टी टू माइनस ट्वेंटी एट, फिर एस माइनस सी यानी फोर्टी टू माइनस थर्टी, ठीक हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी टू इंटू बयालीस में से छब्बीस माइनस करोगे तो ये हो जाएगा छः, तीन में से दो गया एक, सोलह, फिर फोर्टी टू में से ट्वेंटी एट माइनस करोगे यहाँ पे आएगा फोर और यहाँ पे तीन में से दो गया फोर्टीन, फिर यहाँ पे आप फोर्टी टू में से थर्टी माइनस करोगे टू ट्वेल्व, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसके फैक्टर बनाने हैं, ठीक है। तो हम देखो फोर्टी टू को हम लिख सकते हैं, एक्सक्यूज मी, सेवन सिक्स फोर्टी टू इंटू सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं फोर इंटू फोर, फोर्टीन को हम लिख सकते हैं सेवनटीन इंटू टू और ट्वेल्व को हम लिख सकते हैं सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। तो अगर आप ध्यान से देखो तो देखो सेवन भी दो बार है, सिक्स भी दो बार है, फोर भी दो बार है, टू भी दो बार है, है ना, यानी एक स्क्वायर रूट हमारा प्रॉपर बन रहा है। कहने का मतलब क्या है, जरा ध्यान से देखना, यहाँ पे मैं क्या क्या समझाना चाह रहा हूँ। मैं ये समझाना चाह रहा हूँ आपको कि अंडर रूट के अंदर अगर 49 है तो उसकी वैल्यू सेवन होती है ना, यानी 49 को हम क्या लिख सकते हैं, सेवन इंटू सेवन लिख सकते हैं। तो सेवन इंटू सेवन में से एक सेवन बाहर आ जाता है, तो यहाँ पे भी सेवन इंटू सेवन फोर्टी नाइन है, तो इस फोर्टी नाइन की जगह क्या आ जाएगा सेवन अंडर रूट के बाहर। सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स की जगह सिक्स, फोर फोर की सिक्सटीन की जगह फोर, टू की जगह टू। अब इसको मल्टीप्लाई कर देना है हमको, है ना, तो ये हो जाएगा आपका, ओके लाइट प्रॉपर आ गई है। तो अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो फोर टू ज़ा एट, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, यानी फोर्टी एट इंटू सेवन आपको करना है। सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स कैरी फाइव, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और फाइव आपका हो जाएगा थर्टी, यानी जो हमारा आंसर होगा वो होगा three thirty six centimetre square, option number D.
ठीक है, क्लियर है? थोड़ा सा डिफिकल्ट आप किसी को हो सकता है लग रहा हो, लेकिन उतना डिफिकल्ट नहीं है। जस्ट आपको फॉर्मूला याद रखना है, इसको कहते हैं हिरोन्स फॉर्मूला। क्लास नाइन्थ में इसका एक अलग से चैप्टर है एनसीईआरटी में, ठीक है। अगर आपको कहीं क्लास नाइन्थ की बुक मिलती है या बुक नहीं भी मिलती है तो आप ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हो, वहां से भी कर सकते हो। हालांकि उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि जब हम प्रैक्टिस करेंगे रेगुलर तो उसके इतने सारे क्वेश्चंस मैं करवा दूंगा कि आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो ऐसा त्रिभुज का एरिया निकालने के लिए जिसकी तीनों भुजाएं अलग अलग हों, उसमें हम हिरोन्स फॉर्मूला का यूज करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है आपका, यदि किन्हीं आंकड़ों का बहुलक पंद्रह हो, माध्यिका पंद्रह हो तथा उसका माध्य क्या होगा। तो देखो, बहुलक, माध्यिका और माध्य में एक संबंध होता है। बेसिकली क्या है, माध्यिक, माध्य हो गया आपका मीन, ठीक है, माध्य हो गया आपका मीन, और माध्यिका आपका हो गया मीडियन, और बहुलक आपका हो गया मोड। यानी यहाँ पे तीन चीजें आपके पास, मोड, ठीक है, ये क्वेश्चन पहले भी आ रखा है इस टाइप का क्वेश्चन, मोड हो गया और आपका मीडियन हो गया और आपका मीन हो गया। तो इन तीनों में एक रिलेशन होता है, एक फॉर्मूला लगता है। क्या होता है वो रिलेशन? रिलेशन होता है mode is equal to three median, यानी three into median minus two into mean. ये फॉर्मूला होता है, इस फॉर्मूले को आपको याद रखना है, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है, ये क्वेश्चन आएगा तो इस फॉर्मूले को याद रखिएगा कि mode is equal to three median minus two into mean. Hindi में अगर बात करूं तो मोड मतलब बहुलक बराबर तीन गुणा माध्यिका माइनस दो गुणा माध्य, ठीक है। सिंपल समझ में आया? तो रख देते हैं बहुलक की जगह क्या लिखेंगे, पंद्रह, ठीक है। मीडियन क्या है हमारा, पंद्रह, ओके मीडियन भी पंद्रह है, तो तीन गुणा पंद्रह और माइनस दो गुणा, तो ये हो जाएगा पंद्रह तीन पैंतालीस, इसको इधर लेके चले जाओ, यानी fifteen minus forty five is equal to two into mean, और ये माइनस का है तो यहाँ पे आपका हो जाएगा माइनस का थर्टी, ठीक है, इज इक्वल टू माइनस का टू एम, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो यानी मीडियन आ गया, मोड मीन आपका आ गया सॉरी तीस बट्टा दो यानी पंद्रह, तो आपका मीन भी पंद्रह आ गया। तो ये हम यहाँ से ये भी सीख सकते हैं, अगर बहुलक और माध्यिका जो है मीन भी आपका वही आएगा, ठीक है। तो यानी ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर होगा। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो आज का अगला क्वेश्चन है वो है, दी गई भुजाओं की मापों में से किस माप से त्रिभुज संभव है। यानी आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं और उन चारों ऑप्शन में आपको बताना है कि कौन सा जो आपका त्रिभुज है वो संभव है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, किसी भी त्रिभुज में जो दो साइड्स का है ना, ध्यान रखना, सुनना मेरी बात ध्यान से, दो साइड्स का जो सम है वो तीसरे से बड़ा होता है और दो साइड्स का जो डिफरेंस है वो तीसरे से कम होता है। चाहे आप किसी में भी ट्राई कर लो, जैसे ऑप्शन नंबर ए है तो ऑप्शन नंबर की साइड्स क्या दे रखी है, टू दे रखा है, थ्री दे रखा है और फाइव दे रखा है। तो टू प्लस थ्री आपका क्या हो गया, फाइव हो गया, क्योंकि ये दोनों इक्वल हो गया तो उसका मतलब ये हमारा आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी देखते हैं, ऑप्शन नंबर बी क्या है, सिक्स है, थ्री है और टू है, ठीक है, तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक है, दिख ही रहा है साफ साफ, ठीक है। तो अब देखो अगला ऑप्शन क्या है, थ्री है, सिक्स है और सेवन है।
ठीक, तो इसमें देखो दो का एडिशन तीसरे से बड़ा है, सिक्स और थ्री नाइन, सेवन से बड़ा है, और सिक्स में से थ्री गया थ्री, वो सेवन से छोटा है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको चेक करना था। तो ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा। बस याद रखिए कि किसी भी त्रिभुज में पहली दो भुजाओं का योग तीसरी से बड़ा होगा और पहली दो भुजाओं का अंतर तीसरी से छोटा होगा, वो एक परफेक्ट त्रिभुज बन सकता है, अदरवाइज कोई भी त्रिभुज नहीं बन सकता। यानी यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर होगा। तो होपफुली आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और Qtricks 2.0 को शेयर करो जितने ज़्यादा शेयर कर सकते हो। तो होपफुली आप लोग ये सब चीज़ें कर रहे होगे। Thank you so much for watching, bye bye, take care. मिलूंगा कल फिर मैं आपसे एक और क्लास के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए।